आज हम पढ़ेंगे Friction के बारे में। Friction क्या होता है? Friction भी क्या होता है? एक तरह की एक फोर्स होती है। ये क्या करती है? जब दो ऑब्जेक्ट एक दूसरे के बीच में उनका रिलेटिव मोशन होता है तो उसको अपोज करती है। It is a force which opposes the relative motion between two objects when they move और tries to move over the surface of each other. चाहे वो एक दूसरे पे मूव कर रहे हो या रखे भी हो, Friction फोर्स दोनों टाइम पे एक्ट करती है। और इसका काम क्या होता है? It opposes the relative motion. ये हमेशा रिलेटिव मोशन को अपोज करती है, ना कि मोशन को अपोज करेगी। It is a type of contact force. हमने देखा था दो टाइप की फोर्स होती हैं, कॉन्टैक्ट और नॉन कॉन्टैक्ट। तो कॉन्टैक्ट फोर्स वो होती हैं जिनमें जो जब दो बॉडी फिजिकली एक दूसरे से टच करती हैं, तो ये क्या है? ये एक तरह की कॉन्टैक्ट फोर्स ही है। और इसकी जो यूनिट और डायमेंशंस है आर सेम एज फोर्स। मतलब कि इसकी अगर यूनिट पूछ रहे हैं, जैसे कि फोर्स की यूनिट होती है न्यूटन, तो Friction की कोई यूनिट पूछेगा तो हम कह सकते हैं कि वो भी न्यूटन है। और जो डायमेंशन फॉर्मूला अगर पूछता है एग्जाम में तो फोर्स की तरह ही हो जाएगा। नेक्स्ट क्या है? Effects of friction. Friction से क्या क्या इफेक्ट्स हो सकते हैं? जैसे कि सबसे फर्स्ट है इट स्लोज डाउन और स्टॉप द ऑब्जेक्ट। सबसे मेन इफेक्ट पड़ता है क्योंकि ये क्या होता है, ये रिलेटिव मोशन को अपोज करता है। तो अगर कोई बॉल हम मान लेते हैं, कोई बॉल हमने फेंकी, वो ग्राउंड पे मूव कर रही है, तो धीरे धीरे क्या होगा, उसकी जो स्पीड है वो स्लो डाउन हो जाएगी और लास्ट में जाके क्या होगा, वो बॉल जो है वो रुक जाएगी। तो ये क्या करता है, इट स्लोज डाउन और स्टॉप द ऑब्जेक्ट। और जो नेक्स्ट जो मेन इफेक्ट है, जैसे कि हीट इज प्रोड्यूस। तो जैसे हम मान लेते हैं हम अपने हाथों को आपस में रब कर रहे हैं, तो उससे क्या होता है, उस चीज़ को हम Friction बोलते हैं। तो उसी से जो हीट है वो प्रोड्यूस होती है। अब नेक्स्ट क्या है, टाइप्स ऑफ Friction। Friction किस किस टाइप के होते हैं? सबसे पहले इसमें स्टैटिक Friction। स्टैटिक Friction क्या होता है? Friction acting on the body until body at rest, its value is equal to applied force. जब हम मान लेते हैं हमारी कोई बॉडी है वो रेस्ट पे है और उसे कम से कम मोशन में लाने के लिए 10 न्यूटन की फोर्स जो है वो रिक्वायर है और हम इससे कम फोर्स जो है वो अप्लाई कर रहे हैं। मान लेते हैं हम 5 न्यूटन की फोर्स अप्लाई कर रहे हैं और वो ऑब्जेक्ट जो है वो मूव नहीं कर पा रहा, वो अपनी ही जगह पर है। तो इससे कम जितनी भी हम फोर्स लगाएँगे और वो रेस्ट पे रहेगा, उस चीज़ को हम बोलते हैं स्टैटिक Friction। स्टैटिक मतलब ही होता है कि कोई ऑब्जेक्ट जो है वो रेस्ट पे है। इसके बाद है लिमिटिंग Friction। जो लिमिटिंग Friction है वो स्टैटिक Friction का ही एक पार्ट है। इसकी डेफिनेशन हम देखते हैं, it is the maximum value of friction at which body remains at rest. मतलब कि इसी का पार्ट है। ये ऐसी वैल्यू होती है Friction की, मैक्सिमम वैल्यू रहती है जिस पे जो ऑब्जेक्ट है वो रेस्ट पे रह सकता है। जैसे मान लेते हैं ये 10 न्यूटन वाला ही केस है और हम इस पे 9.9 न्यूटन की जो है वो फोर्स लगा रहे हैं और इससे 9.9 से हल्का सा भी ज़्यादा हुआ तो ऑब्जेक्ट जो है वो मूव करने लग जाएगा। तो इसी की जब मैक्सिमम वैल्यू होगी जिसमें ऑब्जेक्ट जो है वो रेस्ट पे रह सके, उसे हम बोलते हैं लिमिटिंग Friction. इसमें नेक्स्ट जो टाइप है वो है काइनेटिक Friction का। काइनेटिक Friction क्या होता है? The opposing force that come into play when object actually moves over the surface of another object. जो हमने पहले दो Friction पढ़े थे वो कब लगते हैं? जब ऑब्जेक्ट जो है वो रेस्ट पे होता है। और जब कोई ऑब्जेक्ट जो है मोशन में आ जाए तब जो Friction लगता है उस बॉडी के ऊपर वो होता है काइनेटिक Friction. अब ये जो काइनेटिक Friction है ये भी फर्दर टू पार्ट्स में डिवाइडेड है। एक होता है रोलिंग Friction और एक होता है स्लाइडिंग Friction. रोलिंग Friction तब किसी बॉडी पे एक्ट करेगा जब बॉडी जो है वो रोल हो रही है किसी सरफेस के ऊपर। हम मान लेते हैं ये एक इंक्लाइंड सरफेस है और इसके ऊपर कोई भी एक ऐसा ऑब्जेक्ट है जो रोल कर सकता है। मान लीजिए कोई सर्कुलर ऑब्जेक्ट है तो वो क्या करेगा, वो ऐसे घूम घूम के नीचे की साइड जाएगा, मतलब कि वो रोल करेगा। तो इस टाइम पर जो इनके इस सरफेस के और इस बॉल के बीच में जो Friction लगेगा वो होता है रोलिंग Friction. फिर नेक्स्ट क्या है इसमें? स्लाइडिंग Friction. स्लाइडिंग Friction में क्या होता है, बॉडी जो है वो रोल नहीं करती, ऐसे ही सीधे नीचे चली जाएगी इंक्लाइंड प्लेन पे। तो जो इस ऑब्जेक्ट और इस इंक्लाइंड प्लेन के बीच में जो Friction लगेगा जब बॉडी स्लाइड कर रही है, तो उस Friction को हम बोलते हैं स्लाइडिंग Friction. और इसमें एक बात हमेशा याद रखनी कि जो स्लाइडिंग Friction होता है is always greater than the rolling Friction, मतलब कि इस जगह पे जो Friction रहेगा वो ज़्यादा होगा as comparison to rolling Friction. इसका हम एग्जाम्पल ले सकते हैं कि जैसे जो ब्रीफ केसेस होते हैं या सूट केस होते हैं आजकल, उनमें क्या होता है वो नीचे टायर लगा आता है, तो उससे क्या होता है हम उसे आसानी से रोल कर पाते हैं। तो रोलिंग Friction जो है वो कम होता है, इसलिए हम उसे आसानी से ले जा भी पाते हैं। अगर मान लेते हैं हम उसमें टायर नहीं होगा तो हम क्या करेंगे, उसे स्लाइड करते हुए ले जाएँगे नीचे लटका कर, तो तब क्या है उसे खींचने में ज़्यादा एफर्ट लगाने पड़ेंगे। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे लॉज ऑफ Friction के बारे में। लॉज ऑफ Friction क्या क्या है? सबसे पहले है the friction force always acts in directly proportional to the normal reaction between the contact force and surface. इसमें क्या बोल रहा है कि जैसे मान लेते हैं ये एक इंक्लाइंड प्लेन है और यहाँ पे कोई एक ऑब्जेक्ट है, वो नीचे की तरफ स्लाइड कर रहा है, तो इस पर क्या है एक इस तरफ स्लाइड कर रहा है, तो Friction फोर्स जो है हमेशा अपोजिट डायरेक्शन में लगती है, हमें पता है। और जो नॉर्मल रिएक्शन मतलब कि ये जो नीचे की तरफ जाता है, हमारा जो वेट होता है उसके लिए यहाँ पे नॉर्मल रिएक्शन यूज़ किया गया है। N is equal to M G होता है वेट के लिए जो हम यूज़ करते हैं। तो Friction फोर्स में क्या होता है, ये दोनों एक दूसरे के प्रोपोर्शनल होते हैं। और यहाँ पे प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटा के हम एक कोफिशिएंट ऑफ Friction को इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, यानी कि वो होता है म्यू। तो हम कह सकते हैं कि friction force is equal to mu into normal reaction, यानी कि एम जी भी लगा सकते हैं एन की जगह हम। और ये म्यू क्या होता है? ये होता है कोफिशिएंट ऑफ Friction. इसके बाद नेक्स्ट क्या है? Friction force depends. Friction force जो है वो किस चीज़ पे डिपेंड करेगी? सबसे पहले रफनेस ऑफ ऑब्जेक्ट एंड दूसरा क्या है? नेचर ऑफ ऑब्जेक्ट। मान लेते हैं कि अगर कोई रफ ऑब्जेक्ट है या फिर रफ सरफेस है और एक तरफ कोई स्मूथ सरफेस है, तो दोनों पे जब हम ऑब्जेक्ट को स्लाइड करेंगे या रोल कराएँगे तो जो रफ ऑब्जेक्ट है उस पर ज़्यादा Friction लगेगा as comparison to smooth surface. Next क्या है? नेचर ऑफ ऑब्जेक्ट। अब ये सभी ऑब्जेक्ट के लिए जो Friction फोर्स होता है, ये कोफिशिएंट ऑफ Friction की वैल्यू है, वो सभी ऑब्जेक्ट के लिए डिफरेंट होती है। जैसे कि हम मान लेते हैं जो स्टील वगैरह होती है, सिल्वर, आयरन, जो मेटल्स जितने भी होते हैं उनमें जो कोफिशिएंट ऑफ Friction रहता है वो कम रहता है, तो वो आसानी से स्लाइड या रोल कर पाते हैं। और वहीं अगर रबड़ वगैरह की बात करें तो वहाँ पे कोफिशिएंट ऑफ Friction जो है उनका ज़्यादा होता है, तो वहाँ पे ज़्यादा Friction फोर्स लगती है। फिर लास्ट क्या है? Frictional force always acts in a direction opposite to that in which the body moves. ये सबसे पहला ही लॉ है एक तरह से। ये क्या होता है, जो कि कोई भी ऑब्जेक्ट किसी डायरेक्शन में मूव कर रहा होता है तो Friction फोर्स क्या होगा, हमेशा उसकी अपोजिट डायरेक्शन में मूव करेगी।